Welcome back to our channel KHANDWAL CLASSES। तो बच्चों आज हम class seventh learnwell smart social science का जो ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर सेकंड है Inside Our Earth, तो इसके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनको आज हम कंप्लीट स्टडी करेंगे। इससे पहले हम इस चैप्टर का Explanation Video प्रोवाइड कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हो। और आपकी इस बुक के, अ, सभी चैप्टर्स की जो सीरीज़ है वो हमें आपको प्रोवाइड करेंगे, सो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और अपनी क्लास में इसको भी प्लीज़ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। लेटेस्ट प्रैक्टिस के जो स्टार्टिंग क्वेश्चन है वो एमसीक्यूज टाइप के हैं, टिक करना है जिनमें हमें। तो मिनरल्स आर फाउंड, एक minute, minerals are found in the continental masses, ठीक है। कॉन्टिनेंटल मासेज में जो मिनरल्स पाए जाते हैं वो है आपका option number A silica and alumina, ठीक है, सिलिका एंड एलुमिना। नेक्स्ट है question second, when magma form deep below, ठीक है, its weight up to the earth surface is called, ठीक है, तो उसे बोलते हैं हम volcano. Deep below forces its way to earth surface, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी वोल्केनो इसका आंसर है, ठीक है। आगे देखते हैं question number third. Question number आपका थर्ड है, one of, one of these minerals is most abundant on the crust of the earth, ठीक है। इनमें से कौन सा जो है अर्थ की क्रस्ट पे मोस्ट एबुडेंट है, तो वो है आपका ऑक्सीजन, ठीक है ना, क्योंकि ऑक्सीजन जो है आपके 78% जो है हमारे एटमॉस्फेयर में है, तो सबसे ज़्यादा मिलने वाला है, तो यही आंसर आपका। नेक्स्ट है the thinnest layer of the earth, earth की जो सबसे थिनेस्ट लेयर है, ठीक है, वो है आपकी कोर, ठीक है, जो कि आप सॉरी, अ, क्रस्ट, ठीक है, जो कि आपकी सबसे ऊपर की लेयर है, वो सबसे थिनेस्ट लेयर है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं फिल इन द ब्लैंक्स। तो the fossil fuels are remains of dead, ठीक है, वेजिटेशन आएगा इसमें, डेड, डेड जो वेजिटेशन है उनके रिमेन्स है fossil fuel. Layer the earth is richest silica, ठीक है, किस लेयर में सिलिका ज़्यादा होती है, तो आंसर इज क्रस्ट, ठीक है। एंड अर्थक्वेक ओरिजिनेट, ठीक है, अर्थक्वेक जो होता है अपने फोकस पॉइंट से ओरिजिनेट होता है, so answer is focus. Next है रॉक्स आर हार्ड, ठीक है, हार्ड होती है आपकी इग्नियस रॉक्स, ठीक है, but rocks are soft, soft होती है आपके सेडिमेंट्री रॉक्स, ठीक है, तो इसमें आएगा आपका इग्नियस और सेडिमेंट्री, ठीक है। आगे हम देखते हैं वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर्स। तो वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर देखो आपकी स्क्रीन पे है।
फर्स्ट क्वेश्चन है what happen when igneous and sedimentary rocks under heat and pressure. मतलब जब इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स, ठीक है, हीट और प्रेशर्स में होती है तो क्या होता है। तो उसका आंसर आपका ये वाला, they convert into metamorphic rocks, ठीक है। मतलब इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स ही अगर ज़्यादा हीट और प्रेशर में होती है तो ये कन्वर्ट हो जाती है मेटामॉर्फिक रॉक्स में, ठीक है। तो ये आंसर आप राइट कर सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं second question, how is interior of earth structured, ठीक है। अर्थ का जो इंटीरियर पार्ट है वो किस प्रकार से स्ट्रक्चर्ड है, ओके। तो उसका आंसर है ये वाला, ठीक है, द अर्थ इंटीरियर। मैं एक बार पेन चेंज कर लेता हूँ। हाँ देखो, the earth interior is the earth interior is structured into many layers, मतलब अर्थ का जो इंटीरियर पार्ट है वो मैनी लेयर्स में स्ट्रक्चर्ड है, ठीक है। द मेन लेयर्स होती है वो है आपकी क्रस्ट, मेंटल और कोर, ठीक है। सबसे ऊपर क्रस्ट, उसके नीचे मेंटल, उसके नीचे कोर, ठीक है। तो ये जो रेड वाला आंसर दिख रहा है ये आपका एक क्वेश्चन सेकंड का आंसर है, आप राइट कर सकते हो, ठीक है ना। आगे देखते हैं question number third. Question number third में पूछा है which layer has a radius of about thirty five kilometre. Thirty five kilometre जो रेडियस होती है वो सबसे ऊपर की जो लेयर होती है कोर उसकी होती है, ठीक है। तो थर्ड का आंसर है आपका कोर, ठीक है। आगे देखते हैं question number fourth, what is rock cycle, ठीक है। रॉक साइकिल क्या है, तो रॉक साइकिल के वैसे और भी डिफाइन हो सकते हैं, बट मैंने ये सिंपल से डिफाइन लिया है। देखो, the continuous process which transforms one rock to another, मतलब एक रॉक, ठीक है, दूसरे रॉक में ट्रांसफ़र होती है तो उसको हम रॉक साइकिल कहते हैं, ठीक है। जैसे इग्नियस और, ठीक है, जैसे इग्नियस और, ठीक है ना, सेडिमेंट्री, ठीक है, ज़्यादा हीट और प्रेशर में रहती है, तो हमने क्वेश्चन नंबर वन में पढ़ा था कि मेटामॉर्फिक में चेंज होती है, ठीक है, ऐसे ही। तो ये आपके क्वेश्चन आंसर्स वेरी शॉर्ट के तो कंप्लीट है, ठीक है। अब देखते हैं शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर्स। तो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर्स में आपको पहला क्वेश्चन है how is sedimentary rocks formed, ठीक है, सेडिमेंट्री रॉक्स कैसे फॉर्म होती है, ठीक है। तो इसका आंसर हम देखते हैं। तो देखो इसका आंसर है सेडि, ये वाला ऊपर फर्स्ट वाला, sedimentary rocks are formed from deposit of the pre existing rock, मतलब जो पहले रॉक होती थी उन्हीं की ऊपर कुछ और डिपॉजिट होता था, उनसे सेडिमेंट्री रॉक्स जो है आपकी बनती थी। और pieces of once living organism that accumulate on the earth crust या अर्थ सरफेस, अर्थ सरफेस पे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनका डिपॉजिट होता है, तो वो उनके जो सेडिमेंट्स होते हैं वो बरीड हो जाते हैं डीपली, ठीक है, और डीपली बरीड होके it becomes compacted and cemented, ठीक है, वो कॉम्पैक्टेड हो जाते हैं, सीमेंटेड हो जाते हैं और फॉर्मिंग सेडिमेंट्स रॉक्स, ठीक है, और इस हिसाब से सेडिमेंट्री रॉक्स जो है बनती है, ठीक है। तो ये आंसर है, आप राइट कर सकते हो इसको। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू।
क्वेश्चन नंबर टू है आपका, what are extrusive igneous rocks, give an example. ठीक है, तो एक्सट्रूसिव जो इग्नियस रॉक्स होती हैं, ठीक है, वो रॉक्स होती हैं जो कि बाहर की तरफ बनती हैं, ठीक है ना। जैसे वॉल्केनो एरप्शन से जो पहाड़ बनते हैं, माउंटेन्स बनती है, वो सब आपके इसी कैटेगरी में आती है। तो देखो these are rocks that form at erupting volcanoes, मतलब वॉल्केनोज जो इरप्ट होते हैं उनसे ये रॉक्स फॉर्म होती है। एंड ओजिंग फिशर्स, ठीक है। द मैग्मा कॉल्ड लावा, इनसे जो मैग्मा निकलता है उसे लावा कहते हैं। And when molten rock erupt, जब मोल्टन रॉक इरप्ट होती है ऑन द सरफेस, मतलब सरफेस पे निकलती है, देन इट कूल्स, मतलब वो कूल हो जाती है और सॉलिडिफाई हो जाती है, ठीक है। And exposed relative to temperature, मतलब बाहर के टेम्परेचर और एटमॉस्फेयर पे जो ये कूल हो जाती है। उसके कुछ एग्जांपल्स है, बेसाल्ट है, टफ है, प्यूम, ठीक है, प्यूमाइस है, ये तीन एग्जांपल्स है इसके, ठीक है, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स के। ओके, तो ये आपका आंसर है, आप राइट कर सकते हो यहाँ से। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है शॉर्ट का, वो है आपका डिस्टिंग्विश बिटवीन, मतलब हमें सियाल और सीमा में डिफरेंस बताना है, फिर मैग्मा और लावा में भी डिफरेंस बताना है। तो पहले देखो सियाल और सीमा, ठीक है, इसमें देखो difference, it is upper most layer of the earth, मतलब सियाल जो है ऊपर की सबसे ऊपरी लेयर है जिसे हम क्रस्ट कहते हैं, ठीक है। तो क्रस्ट में ही सिलिका और एल्यूमिनियम होता है, जिनसे मिलकर ही तो आपका सियाल बनता है। और सीमा जो होती है, ठीक है, मतलब सिलिका और मैग्नीशियम, ठीक है, सीमा का मतलब सिलिका और मैग्नीशियम, ठीक है। This layer is found below sial, मतलब सियाल के नीचे होती है, मतलब मेंटल में होती है, ठीक है। It is consist of silica and alumina, ठीक है, और इसमें सिलिका और magnesium. Continents are made of sial, continent sial से बनते हैं, जबकि ओशियंस वगैरह जो होते हैं वो सीमा से बनते हैं। बस ये तीन डिफरेंस है, आप राइट कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट जो डिफरेंस है वो है मैग्मा और लावा में, ठीक है। तो मैग्मा जो होता है molten materials inside the earth, earth के इनसाइड में जो मोल्टन मटेरियल होते हैं उन्हें हम मैग्मा कहते हैं। और द एरप्टेड मैग्मा, मैग्मा जब बाहर निकलता है, ठीक है, इंटीरियर से बाहर निकलता है, तब हम उसको लावा कहते हैं। It is molten, sorry it is semi solid, ठीक है, मैग्मा सॉलिड सेमी सॉलिड होता है। State of mixture in the various hot state and comes out from inside the earth, मतलब ये इनसाइड द अर्थ मतलब अर्थ से वोल्केनो एरप्शन से निकलते हैं। जबकि लावा जो होता है is a mixture of gases, ashes और वाटर, ठीक है, एश वाटर और गैसेज का मिक्सचर होता है और मिनरल्स का भी होता है, ठीक है। तो ये सॉलिडिफाई होता है इनटू इग्नियस रॉक्स, ठीक है, मतलब ये इग्नियस रॉक्स में कन्वर्ट होता है कूलिंग के बाद में, ठीक है। तो ये दो डिफरेंसेस में आप राइट कर सकते हो यहाँ से वीडियो को पॉज करके। अब नेक्स्ट देखते हैं हम लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन आंसर्स का फर्स्ट क्वेश्चन। लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन आंसर का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है what are the uses of rocks, ठीक है, रॉक्स के क्या क्या यूजेज हैं, ठीक है। तो देखो रॉक्स के काफ़ी यूजेज हैं।
देखते हैं इसका आंसर। ये देखो इंपॉर्टेंस ऑफ रॉक्स, ठीक है ना। Rocks are aggregates of the minerals that are essential for all living being, ठीक है। रॉक्स जो होते हैं मिनरल्स के, मिनरल्स के एग्रीगेट्स होते हैं, मतलब रॉक्स जो होते हैं उसमें काफ़ी सारे मिनरल्स होते हैं जो कि लिविंग थिंग्स के लिए ज़रूरी है। तो पहला पॉइंट आपका ये हो गया। सेकंड पॉइंट देखो, soil is derived from weathering rocks, मतलब रॉक्स जब, ठीक है, टूटती है, बिखरती है तो उससे सॉइल बनती है, ठीक है, सॉइल रॉक्स की वेदरिंग प्रोसेस से बनती है। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट है, they are most essential and abundant element, मतलब जो रॉक्स होती है मोस्ट एसेंशियल, सबसे ज़्यादा ज़रूरी और एबुंडेंट एलिमेंट्स होती है अर्थ पे, क्रस्ट पे, ठीक है। In fact earth is known as rocky planet, इसलिए तो हम अर्थ को रॉकी प्लेनेट कहते हैं। नेक्स्ट है फॉसिल्स फ्यूल है, जेम्स है, डायमंड्स है, कुछ है ना, ये सारे प्रीशियस स्टोन्स है, ये सब रॉक से ही डेराइव होते हैं। नेक्स्ट है rocks are use to be construction, rocks को हम कंस्ट्रक्शन के पर्पज से भी यूज लेते हैं, रोड बनाने में, बिल्डिंग बनाने में, ठीक है। और ठीक है hundreds of the other structure, ठीक है, और भी कोई भी स्ट्रक्चर बनाते हैं तो हम रॉक्स का यूज लेते हैं, ठीक है। तो ये आपके जो है फाइव पॉइंट्स आप इसमें लिख सकते हो, ओके। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। लॉन्ग का जो सेकंड क्वेश्चन है वो है आपका explain the structured arrangement of the interior of the earth, ठीक है। अर्थ के इंटीरियर का जो स्ट्रक्चर अरेंजमेंट है वो किस प्रकार से होता है वो हमें इसमें बताना है, ठीक है। तो ये है आपके क्वेश्चन टू का आंसर। तो देखो the structured arrangement of the earth is earth interior is explained under the following heads, ठीक है। पहला पॉइंट देखो, the crust is the outermost, ठीक है, सबसे ऊपरी लेयर जो होती है वो क्रस्ट होती है, ठीक है। It is the thinnest among the all three layers, जितनी भी तीन लेयर्स होती है उनमें सबसे थिनेस्ट होती है ये। एंड इसकी थिकनेस जो होती है वो अबाउट थर्टी फाइव हंड्रेड किलोमीटर करीब होती है, लेकिन इसकी जो फाइव किलोमीटर जो होती है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, द एवरेज थिकनेस, ठीक है, अंडर द ओशन, जिसमें हम ओशन की बात करते हैं तो ओशन के अंदर आपके पाँच किलोमीटर है, but under the continents, continents के अंदर थर्टी वन किलोमीटर है, ठीक है। तो ये सबसे ऊपरी जो आ, क्या बोलते हैं लेयर है उसके बारे में हो गया। अब देखो आगे इसका आंसर सेकंड पॉइंट और है, इसमें दो ही पॉइंट है तो आप सेकंड पॉइंट और देख लो, ठीक है। सेकंड पॉइंट में देखते हैं मेंटल। तो मेंटल जो होती है वो बीनीथ होती है, बीनीथ का मतलब नीचे होती है किसके, क्रस्ट के, ठीक है। और इट्स थिकनेस, इसकी जो थिकनेस होती है वो टू नाइन डबल जीरो के किलोमीटर के करीब होती है, and the and made of the heavier materials, ठीक है, ये हेवियर मटेरियल से मिलके बनती है। It comprises mainly of iron, इसमें आयरन होता है और मैग्नीशियम होता है, ठीक है। The upper mantle is made up the solid rocks, ऊपर की जो मेंटल होती है इसके दो पार्ट होते हैं, अपर अपर मेंटल और लोअर मेंटल, ठीक है। जो अपर मेंटल होती है वो सॉलिड रॉक से बनती है, जबकि लोअर मेंटल जो होती है वो सेमी सॉलिड से बनती है, ठीक है। और इसके बारे में कोर आती है, ठीक है, तो कोर के बारे में भी है, बट इसमें आप इतना ही कर लो, ओके। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका give reason for each of the following, इनके लिए रीजन देना है। पहला है the sedimentary rocks are found in layers, sedimentary rocks जो होती है वो लेयर्स में फाउंड होती है, तो इसका रीजन क्या है? तो देखो पहला है सेडिमेंट्री रॉक्स, ठीक है, ये वाला, तो इसका आंसर है sedimentary rocks are formed through the, ठीक है, कौन कंसोलिडेशन ऑफ द सेडिमेंट्स, मतलब सेली जो सेडिमेंट्स होते हैं उनके, ठीक है, मिलने से जो है सेडिमेंट्री रॉक्स जो है फॉर्म होती है, ठीक है, उनके डिपॉजिट से। Beds of water bodies over the period of time, मतलब वाटर बॉडीज में जो है बेड्स जो मतलब जो डिपॉजिट होता रहता है तब जाके सेडिमेंट्री जो है फॉर्म होती है। आगे देखते हैं सी का आंसर अभी। आफ्टर ए लॉन्ग पीरियड, और जैसे जैसे टाइम गुजरता जाता है, ठीक है, when a significant thickness of the sediment attain, मतलब सेडिमेंट्री रॉक्स की जब एक ही मतलब, ठीक है, थिकनेस अटेन हो जाती है, द अंडरलेइंग लेयर्स गेट, ठीक है, कॉन्सोलिड्स, तो अंदर की जो लेयर्स होती है वो कॉन्सोलिड हो जाती है, मतलब वो सॉलिडिफिकेशन हो जाती है, सॉलिड हो जाती है, एंड अच्छा कॉन्सोलिडेटेड हो जाती है, ठीक है, अंदर की लेयर जो होती है वो कॉन्सोलिडेट हो जाती है, और जिससे कि कॉन्सोलिडेट का मतलब है सॉफ्ट होना, तो जिससे कि जो रॉक्स है वो सॉफ्ट हो जाती है, इसलिए हम सेडिमेंट्री रॉक्स को सॉफ्ट रॉक्स कहते हैं। जबकि इग्नस जो रॉक्स होती है, ठीक है, वो हार्ड होती है, और जो लास्ट की जो रॉक्स होती है मेटामॉर्फोसिस, वो सबसे हार्ड होती है, ठीक है। आगे देख रहे हैं second, the metamorphosis rocks are hardest, ठीक है, मेटामॉर्फिक रॉक्स सबसे हार्डेस्ट होती है और मोस्ट कॉम्पैक्ट रॉक्स होती है, तो इसका रीज़न क्या है, ठीक है। तो देखो the igneous and sedimentary rocks are undergone through the high pressure और हाई टेम्परेचर, मतलब जब ये दोनों टाइप के रॉक्स को हम हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर में रखते हैं तब जाके जो आपकी न्यू टाइप की रॉक्स बनती है वही होती है आपकी सेडी, ओ सॉरी, और क्या नाम है, मेटामॉर्फोसिस, ठीक है। तो मेटामॉर्फ मेटामॉर्फिक जो होती है वो इन दोनों के ही कारण, मतलब इन दोनों का ही, ठीक है, आगे का रूप होता है, मतलब ये दोनों रॉक्स ही कन्वर्ट होती है, ठीक है, अंडर हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर, ठीक है। सो ये हार्डेस्ट हो जाती है, ठीक है। सो ये क्या हो जाती है, हार्डेस्ट हो जाती है, क्योंकि इनका जो टेक्सचर होता है, ठीक है, वो भी डिफरेंट हो जाता है और स्मूथ हो जाता है। तो ये इसका रीज़न है। तो ये आपके लॉन्ग टाइप के क्वेश्चंस भी कंप्लीट है। अब देखते हैं आगे कुछ एसरेशन बेस्ड वाले क्वेश्चंस। तो देख एसरेशन और रीजन बेस्ड क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है आपका, देखो कि द अर्थ, एसरेशन पढ़ते हैं, the earth is divided into three major layers, ठीक है, क्रस्ट, मेंटल और कोर। ये तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, पर इसका रीजन देखते हैं कि सियाल सीमा नेफे sum of the composition of minerals, तो ये भी सही है, ठीक है, मतलब यहाँ पर दोनों ही सही है, ठीक है, बट जो रीजन है ना वो इस एसरेशन का नहीं है, ठीक है। तो आप इसका ऑप्शन चूज करोगे ऑप्शन नंबर बी कि both A and R true but R is not correct explanation of A, ठीक है। तो यानी कि फर्स्ट में आप ऑप्शन नंबर बी टिक करोगे, ठीक है। और सेकंड के लिए देखते हैं सेकंड क्या है, igneous rocks are formed by the cooling, नहीं नहीं इग्नियस कूलिंग से नहीं नहीं, सेकंड में ये फर्स्ट ही गलत है, इग्नियस तो कूलिंग से नहीं बनती, ठीक है। Igneous rocks are normally crystalline in structure, ये सही है, ठीक है। तो इसमें लिखना A is false but R, R is true, option number D, ठीक है। ए गलत है बट आर सही है, ठीक है ना। चलो तो ये आपका एसर्शन बेस्ड भी कंप्लीट है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसमें आपके सारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट कराए मैंने। तो प्लीज़ इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपने क्लासमेट्स के साथ में शेयर करें और इसको आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के वीडियो में, तब तक के लिए बाय।